So hello everyone, this Jankit, welcome back to our channel. देखिए, इस समय मैं नोटिस कर रहा हूँ काफ़ी लोग इनएक्टिव हो गए हैं जब से फॉर्म फिलिंग की डेट बढ़ी है। फॉर्म फिलिंग की डेट इसलिए बढ़ाई गई क्योंकि फॉर्म ज़्यादा नहीं भरेगा, इसलिए उन्होंने बढ़ा दी है। नोटिफिकेशन में मेंशन है कि आपका जो एग्जाम है जनवरी फिर फरवरी में कराया जाएगा, तो फिक्स है आपका जनवरी लास्ट या फिर फरवरी के स्टार्टिंग में आपका जो एग्जाम है वो करा लिया जाएगा। तो ढीले मत पड़िए आप लोग, अगर ढीले पड़ गए तो फिर दिक्कत होगी। जो जो चीज़ें डेली कर रहे हो वो करते रहिए। SSR/MR Exam के लिए General Awareness का ये सेट नंबर 12 है। जो लोग चैनल पे नहीं हुए हैं इन सभी का प्लेलिस्ट बना दिया है, देख लेना। 25 क्वेश्चन है, हिंदी प्लस इंग्लिश है और 20 प्लस सही करने का टारगेट है। 0.25 की निगेटिव मार्किंग है। और ये 25 क्वेश्चन देखिए। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो इसका टेस्ट होगा शाम को रात 9 बजे। तो डिस्क्रिप्शन पे आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, टेलीग्राम पे टेस्ट होगा, डेली होता है। तो लिंक पे क्लिक करिए, फिर टेलीग्राम पे सर्च करिए at the rate Ankit Singh thirty eight, Telegram आ जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए। 9 बजे टेस्ट होगा, टेस्ट लगाइए। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। ये वाला सेट कम से कम 2 क्वेश्चन आपके एग्जाम में इसी सेट से आएंगे। ये मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आप पूरा वीडियो देखिए, आपको पता चल जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है और सीरीज का क्वेश्चन नंबर 276 है। बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? Why clouds float in the atmosphere. निम्न दाब के कारण, निम्न घनत्व, निम्न तापमान, निम्न श्यानता के कारण। तो पहला क्वेश्चन है 276 नंबर सीरीज का आंसर करिए। बादल जो होते हैं वो लो डेंसिटी के कारण वायुमंडल में तैरते हैं, निम्न घनत्व के कारण वायुमंडल में तैरते हैं। बी नंबर राइट आंसर होगा। इस वीडियो में मैंने करंट अफेयर के क्वेश्चन डाले 5, इसलिए मैंने बोला कि 2 क्वेश्चन आपके इसी वीडियो से आ सकते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा चांसेस है आपके एग्जाम में आए। देखिए, हिंदी भाषा में मेडिकल और इंजीनियर कोर्स, इंजीनियरिंग कोर्स शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? Which state in India has become the first state to start medical and engineering courses in Hindi language? Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Bihar या फिर हरियाणा। आंसर करिए 277 का। Right answer option number A होगा, वो राज्य जो है वो बना है आपका मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत का क्या स्थान रहा? What is the India's rank in the global hunger index 2022? 105, 104, 107 या फिर 101। 278 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत का कौन सा स्थान था? तो टोटल जो कंट्रीज़ थी वो थी 121 और 121 कंट्रीज़ में ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 2022 में जो भारत का स्थान था वो था 107। सी नंबर राइट आंसर होगा। ये दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं। पहला ये कि इराक के नए राष्ट्रपति कौन बने? Who is the new president of Iraq? Abdul Latif Tarif, Ibrahim Raisi, Ahmad Nawab Al या फिर अली खान इस्माइल लोव। तो दो सौ उन्यासी नंबर क्वेश्चन, इराक के नए राष्ट्रपति नहीं पता है, इसको याद कर लीजिए। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, वैसे करंट अफेयर मैं अलग से भी करवाऊंगा आपके लिए, एक सीरीज़ लेके आऊँगा।
तो अब्दुल लतीफ़ राशिद ये है आपके इराक के नए राष्ट्रपति, नए प्रेसिडेंट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है, 280 नंबर क्वेश्चन, 90% चांसेस है कि ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिले। ब्रिटेन के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बने? Who has become Britain's youngest prime minister? Giorgia Meloni, Rishi Sunak, Partha Satpathy या फिर एल्फी गिब्सन। बताइए 280 नंबर क्वेश्चन का answer. Right answer option number B होगा। ब्रिटेन के जो नए युवा प्रधानमंत्री बने हैं वो हैं ऋषि सुनक। अभी हाल ही में अक्टूबर 2022 में बने हैं और चर्चा में रहे हैं बहुत ज़्यादा, इसलिए 90% चांसेस हैं कि ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिले, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑटो होन ने किसका आविष्कार किया था? Who invented Otto Hahn? Atom bomb का, टेलीविज़न का, टेलीफोन का या फिर हाइड्रोजन बम का? तो 281 नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग। Right answer option number A होगा, ऑटो होन ने एटम बम का आविष्कार किया था, तो A will be right answer. Next question देखिए, सिस्मोग्राफ ये किसका विज्ञान है? What is the science of seismograph? नदियों का, भूकंप का, ज्वालामुखी का या फिर पर्वत का? 282 नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा, सिस्मोग्राफ जो है ये आपका अर्थक्वेक, भूकंप का विज्ञान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस शहर ने दुनिया की पहली मुंह के जरिए सांस भरकर ली जाने वाली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन शुरू की है? Which city has launch the world's first mouth borne COVID nineteen vaccine? तो लंदन शहर, संघाई, पेरिस या फिर टोक्यो। क्वेश्चन बड़ा बढ़िया है कि किस शहर ने दुनिया की पहली मुंह के जरिए सांस भरकर ली जाने वाली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन बनाई है। तो वो जो शहर है वो है आपका संघाई, चीन का संघाई शहर। बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? Where is Vikram Sarabhai space centre located? Thiruvananthapuram, Mumbai, Hyderabad, Bengaluru. दो सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए। विक्रम साराभाई जो स्पेस सेंटर है ये आपका तिरुवनंतपुरम में स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ए नंबर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने राज अपहरण नीति को क्रियान्वित किया था? Who among the following implemented the state abduction policy? Lord Canning, Dalhousie, Ripon या फिर लॉर्ड कर्जन। दो सौ पचासी नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग। राइट आंसर इसका बताइए जल्दी से। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। किसने करी थी? लॉर्ड डलहौजी ने। क्या किया था? जो स्टेट एबडक्शन पॉलिसी था उसका इम्प्लीमेंट किया था लॉर्ड डलहौजी ने। अगला क्वेश्चन देखिए, पिट्स इंडिया एक्ट कब आया था? Where did Pitt's India act come? चौंसठ में, सत्रह सौ इक्यावन, इक्यानवे या फिर सत्रह सौ चौरासी में? बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट है, अगर नहीं पता है तो इसको याद कर लेना। पिट्स इंडिया जो एक्ट है ये आया था आपका सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, तो डी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जनक भी कहा जाता है? Who is also known as the father of Indian National Congress? Mahatma Gandhi, B R Ambedkar, A O Hume, Womesh Chandra Banerjee. तो दो सौ सत्तासी नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग। Right answer option number C होगा। वो कौन थे? ए ओ ह्यूम था। इनको क्या माना जाता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जनक। अगला क्वेश्चन देखिए, पूना जो समझौता है महात्मा गांधी और किनके बीच हुआ था? Poona Pact was signed between Mahatma Gandhi and whom? Lord Irwin, Subhash Chandra Bose, B R Ambedkar, Jawaharlal Nehru. दो सौ अट्ठासी नंबर क्वेश्चन आंसर करिए। पूना जो समझौता है महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के बीच में साइन हुआ था। तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होने वाली नोबल गैस कौन सी है? Which is the noble gas used in radiation therapy? तो रेडिएशन थेरेपी में नियॉन, ऑर्गन, रेडॉन, जेनॉन, ये सारी आपकी नोबल गैस है। तो आपका जो रेडिएशन थेरेपी में जो गैस नोबल गैस यूज़ होती है उस नोबल गैस का नाम है रेडॉन। सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी धातु इटाई इटाई रोग पैदा करती है? Which of the following metals causes itai itai disease? Cadmium, chromium, cobalt, copper. दो सौ नब्बे नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए। इटाई इटाई नामक रोग जो धातु पैदा करती है वो धातु का नाम है कैडमियम। ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? Which is a non metal found in liquid state? Bromine, nitrogen, chlorine, पारा। तो दो सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा ब्रोमीन। तरल अवस्था में पाई जाने वाली जो अधातु है वो ब्रोमीन है। अगला क्वेश्चन, सिनेबार ये किसका अयस्क है? Cinnabar is the ore of magnesium, aluminium, पारा, लोहा। दो सौ बानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए। सिनेबार जो है ये आपका किसका अयस्क है? ये आपका है पारा का अयस्क, मरकरी का अयस्क है। तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। जो क्वेश्चन नहीं आता है उसको गलत मत करिए, छोड़ दीजिए। पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग है। सीसा पेंसिल में सीसा का प्रतिशत कितना होता है? What is the percentage of lead in lead pencil? अगर पढ़ के नहीं गए हो तो ये क्वेश्चन आप गलत करके आओगे। तो सीसा पेंसिल में जो सीसा का प्रतिशत होता है वो जीरो होता है, इसमें एक भी सीसा नहीं होता है। सीसा पेंसिल का जो यूज़ है वो अस्पताल में किया जाता है, हाथ पैर टूट जाता है तो जो प्लास्टर चलाया जाता है उसमें यूज़ किया जाता है, या फिर खिलौने या फिर मूर्तियाँ बनाने के सांचे में यूज़ किया जाता है सेंसल पे सीसा पेंसिल का यूज़। इसमें सीसा एक भी नहीं होता, ठीक है, जीरो परसेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, चार वेदों में सबसे पुराना वेद कौन सा है? Which is the oldest Veda of four Veda? Atharva, Sama, Yajur या फिर ऋग्वेद। तो दो सौ चौरानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर डी होगा। सबसे जो पुराना वेद है वो है आपका ऋग्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन, धमेक स्तूप ये किस राज्य पर स्थित है? Where is the Dhamek Stupa situated? Sarnath में, फतेहपुर सीकरी में, ग्वालियर में, खजुराहो में। तो दो सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए सभी लोग। Right answer option number A होगा। धमेक स्तूप जो है ये आपका एक बुद्धिस्ट टेम्पल है जो कि उत्तर प्रदेश के वाराणसी में सारनाथ में स्थित है। तो ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। दो सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन, हम्पी किस राज्य में स्थित है? In which state is Hampi located? Tamil Nadu, Telangana, Karnataka, Madhya Pradesh. तो दो सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, हम्पी आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। ठीक है, सी नंबर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नमक सत्याग्रह किस सन में प्रारंभ हुआ था? In which year the salt Satyagraha was started? Thirty में, थर्टी टू में, ट्वेंटी एट में, थर्टी वन में। तो दो सौ सत्तानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए। Right answer option number A होगा। नमक सत्याग्रह जो है ये आपका उन्नीस सौ तीस में स्टार्ट हुआ था। सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट करवा रहा हूँ आपका। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Where is the headquarter of International Cricket Council located? तो क्रिकेट देखते हैं तो बताइए आई सी सी का जो मुख्यालय है वो न्यू दिल्ली में है, दुबई में है, लंदन में है या फिर टोक्यो में है? जवाब दीजिए। क्रिकेट तो देखते होंगे। हाँ, तो आईसीसी का जो मुख्यालय है वो आपका दुबई में स्थित है। बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में काफ़ी बार आया हुआ है, याद कर लेना। रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? What is the number of players in each side in rugby football? आपके सिलेबस में भी नंबर ऑफ फुटबॉल्स चैप्टर का नाम दिया हुआ है और उससे ये क्वेश्चन है और ये वाला क्वेश्चन काफ़ी बार आया हुआ है। Right answer option number D होगा। रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में जो खिलाड़ियों की संख्या है वो पंद्रह है। लास्ट क्वेश्चन आज के सेट का, सितारा देवी का संबंध किस नृत्य से है? With which dance is Sitara Devi related? Kuchipudi, Bharatanatyam, Kathakali, Kathak या फिर कथकली। तो तीन सौ नंबर क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, सितारा देवी जो है इनका जो संबंध है वो आपका कथक डांस से है। तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये थे पच्चीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन हल्के छोड़ के और एक दो क्वेश्चन जनरल साइंस के छोड़ के बीस क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। दो क्वेश्चन कम से कम आपको एग्जाम में इसी वीडियोस देखने मिलेंगे। एक हो सकता है ऋषि सुनक वाला जो करंट अफेयर का क्वेश्चन है, और बाकी जीके के तो आपने देख ही लिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। तो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग के साथ बताइए पच्चीस में से आपका जो स्कोर रहा वो क्या रहा। देखिए यहाँ पे कुछ लोग होते हैं जो लोग मेहनत करते हैं, कुछ लोग यहाँ पे शॉर्टकट ढूंढते हैं, सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ढूंढते हैं। इंपॉर्टेंट यार कुछ नहीं होता, आप यूट्यूब पे इंपॉर्टेंट सर्च करोगे तो रद्दी से रद्दी क्वेश्चन के थंबनेल और वीडियो टाइटल में लिखा होगा इंपॉर्टेंट, है ना, तो उस पर भरोसा नहीं कर सकते आप। आपको मेहनत करनी होगी, जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सकते हो करिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा दिमाग में आपके क्वेश्चन बसेंगे, और जब आप एग्जाम में कंप्यूटर में बैठोगे तो फटाक से उसका क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा, उसका आंसर और कर दोगे। इसीलिए आपका टाइम बनेगा और जल्दी जल्दी आप क्वेश्चन करते जाओगे। कम प्रैक्टिस करोगे तो सोचोगे, सोचने में टाइम निकलता है, है ना। इसीलिए मैं आपको जितनी मैक्सिमम हो सकती है प्रैक्टिस करवा रहा हूँ।
डेली आपको पचास क्वेश्चन दे रहा हूँ, पच्चीस सुबह पच्चीस शाम, आपको पचास क्वेश्चन इंपॉर्टेंट दे रहा हूँ, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आपको लगता होगा कुछ, आपको में से कुछ लोगों को लगता होगा ये तो डेली पचास क्वेश्चन ले आता है तो ऐसे ही करवाता होगा। अब आप देख रहे हो कि इंपॉर्टेंट करवाता हूँ, मतलब मेहनत करके लाता हूँ पचास क्वेश्चन निकाल के। तो प्रैक्टिस करिए, पूरा पचास दिन का प्लान मैंने बनाया और उसी हिसाब से मैं काम कर रहा हूँ। तो पचास दिन में आप यही आइडिया लगा लो, पचास इंटू पचास कितना हो गया, पच्चीस सौ क्वेश्चन तो आपका यही हो जाएगा। यूट्यूब पे पता नहीं चलेगा कि अगले पचास दिन में आप पच्चीस सौ क्वेश्चन तैयार कर लोगे। इन क्वेश्चन का टेस्ट भी करवा रहा हूँ टेलीग्राम पे, जिससे ये क्वेश्चन आपको याद हो जाए। ये तैयार होने के बाद मैराथन भी करवा दूंगा, इन सभी क्वेश्चन को एक साथ एक ही वीडियो में करवा दूंगा। और एग्जाम से पहले टेलीग्राम पे नॉन स्टॉप टेस्ट करवा दूंगा। खाना पीना खा पी के एक दिन सुबह बैठेंगे और नॉन स्टॉप टेस्ट करेंगे जब ये सीरीज कंप्लीट हो जाएगी, भले पूरा दिन पूरी रात लग जाए। तो ऐसे ये पूरे पच्चीस सौ क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे। पीडीएफ आपके लिए तैयार कर दी है, जो पीडीएफ है उनमें ये क्वेश्चन आपको नहीं मिलेंगे, चैप्टर वाइज क्वेश्चन आपको मिलेंगे, तो वो कंटेंट अलग हो जाएगा। अब बताइए, इतना पढ़ने के बाद अगर सिलेक्शन नहीं होगा तो फिर कैसे होगा, है ना। पूरी मेहनत कर रहा हूँ, पूरी प्लानिंग कर रहा हूँ, फिर भी सिलेक्शन अगर आप नहीं ले पाते तो ये कहीं ना कहीं आपकी गलती होगी। पीडीएफ में एक बार जब पीडीएफ आ जाए एक जनवरी को, उसका कंटेंट देखिएगा। अगर ये वीडियो आप एक जनवरी के बाद देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में चेक करिए, आपको लिंक मिल जाएगा, वो पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। पूरे चैप्टर से आपका कंप्लीट पीडीएफ, Navy MR के लिए महा पीडीएफ, जिसमें आपका जीके, साइंस और मैथ की चैप्टर वाइज हमने कंटेंट डाल दिया है, जो कि इसी तरीके के एमसीक्यूज है। ठीक है, बाकी मिलते हैं इस वीडियो में, बाय।